Hello everyone, Radhe Radhe, happy Diwali. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ धन पोटली बनाना। धन पोटली हमें घर में कैसे बनाकर और रखना है और बना बनाया मार्केट से भी हमको एक पैकेट में मिलता है और उसमें सब कुछ आप डालकर, पैसा वगैरह डालकर भी आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए धन पोटली बनाने के लिए हमारे पास पाँच कौड़ियाँ हैं। यहाँ पे गोमती चक्र पाँच हैं, दो कमल गट्टे हैं और चावल के कुछ दाने हैं। आप चाहें तो इसमें से 21 दाने भी चावल के इतने नहीं डालेंगे तो इस 21 दाने चावल के भी आप डाल सकते हैं। हल्दी के गांठ है, एक या दो हल्दी के गांठ आपको लेना है। दालचीनी है, धनिया है खड़ा, दो इलायची है, लौंग है। और हमको अब इसको किस तरह से हमको बनाना है तो वो मैं आपको बना के दिखाती हूँ। तो हमें इस तरह से रक्षा ले लेना है, रक्षा सूत्र, और इसको थोड़ा सा मैं तोड़ लूँगी। और इस पे इस तरह करके लपेट दूँगी। और सारी चीज़ों को फिर उसके बाद इकट्ठा कर कर हम इस तरह की पोटली में डाल देंगे। तो चलिए हम करके दिखाते हैं आपको। तो देखिए यहाँ पे हम पैसे डाल देंगे, हल्दी की गांठ डाल देंगे, दाल चीनी डाल देंगे, खड़ा धनिया, दो इलायची, दो लौंग, दो दो सुपारी, पाँच गोमती चक्र। आप चाहे तो ग्यारह भी ले सकते हैं, सात भी ले सकते हैं। और कौड़िए थे, पाँच कौड़िए, पाँच गोमती चक्र, दो कमल गट्टे और इसमें से चाहे तो आप इक्कीस चावल के दाने आप ले सकते हैं या तो आप पूरा उतना डाल दीजिए। और इस तरह की, और इसमें आप कुछ पैसे डाल दें। तो आप कुछ इस तरह पैसे आप इसमें भी पैसे आप डाल सकते हैं। और इस पैसे को आप दूसरे साल जब पूरे एक साल हो जाए तो इस पैसे से कुछ आप खरीद कर आप पूजे के सामान, पूजा के सामान में आप यूज कर सकते हैं। दूसरे साल आप इससे कुछ भी सामान पूजा का खरीद के आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पूरी साल इस पैसे को, धन पोटली को इसी तरह से रहने देना है और इस तरह से इसको बांध के माता लक्ष्मी के सामने हमको रख देना है पूरी रात दीपावली के दिन, और धूप दीप से पूजा करना है। उसके बाद दूसरे दिन हमको अपने तिजोरी में या पूजे के स्थान पे आप रख सकते हैं। तो कैसी लगी हमारी वीडियो प्लीज़ आप लोग बताइएगा कमेंट द्वारा। और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। और जय श्री कृष्णा दोस्तों, राधे राधे। कार्तिक महीना की बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं। कार्तिक महीने में बहुत सारे त्यौहार पड़ते हैं और हैप्पी दिवाली आप लोग को ढेर सारी शुभकामनाएं। जय श्री कृष्णा।